कहानी की शुरुआत होती है बेकी के हस्बैंड डैन और बेकी की बेस्ट फ्रेंड हंटर से। ये तीनों उन लोगों में से हैं जिन्हें मज़े के लिए अपनी जान खतरे में डालने का शौक है। तीनों एक सैकड़ों फीट ऊँचे पहाड़ पर रॉक क्लाइंबिंग कर रहे थे। सेफ्टी के नाम पर इनके पास बस एक रस्सी है कि एंकर को ये लोग पहाड़ में फंसाते हुए ऊपर चढ़ रहे थे। एक छेद में से एक बर्ड निकल कर आती है, जिसकी वजह से डैन का हाथ छूट जाता है और वो रस्सी से नीचे लटक जाता है। बेकी और हंटर दोनों उसको बचाने की कोशिश करती हैं, लेकिन डैन का एंकर भी पत्थर से लूज हो जाता है और डैन की सैकड़ों फीट नीचे गिरने से मौत हो जाती है। इसके बाद कहानी लगभग एक साल आगे जाती है। बेकी अभी भी उस हादसे को भुला नहीं पाई है और वो हमेशा डैन के मौत के गम में डूबी रहती है। वो अपने दोस्तों और अपने डैड के कॉल्स को भी नहीं उठाती है। एक दिन उसके डैड जेम्स उसको समझाने की कोशिश करते हैं उसको डैन को भुलाकर एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करनी चाहिए और जेम्स के हिसाब से डैन उतना अच्छा लड़का भी नहीं था, पूरी ज़िंदगी उसके लिए रोती बैठे। लेकिन बेकी अपने डैड की एक बात भी नहीं सुनती। उसने डैन की अस्थियाँ भी अपने पास ही रखी हुई थी। अगले दिन उसकी बेस्ट फ्रेंड हंटर उससे मिलने आती है। हंटर को जेम्स ने ही भेजा था कि वो बेकी का मूड ठीक कर सके। हंटर बताती है कि यहाँ पर छः घंटे की दूरी पर डेजर्ट के बीच में एक पी सिक्सटी सिक्स टावर है जो कि बंद पड़ा है, की ऊंचाई करीबन 2000 फीट है और हंटर इसके ऊपर चढ़ने वाली है। वो चाहती थी कि बेकी भी उसके साथ चले और अपने डर का सामना करे। टावर के ऊपर जाकर डैन की अस्थियाँ भी बहा सकती है। शुरू में तो बेकी साफ मना कर देती है, लेकिन वो अगले सुबह हंटर के साथ में जाने के लिए मान जाती है। दोनों टावर के पास वाले घर के पास रुकते हैं। उस टावर के ऊपर हमेशा एक रेड लाइट जलती रहती थी ताकि ऊपर उड़ रहे एयरप्लेन्स उनके ऊपर न टकरा जाएं। बेकी नोटिस करती है कि उसके मोबाइल की बैटरी लो है, तो हंटर उसको एक लाइफ हैक बताती है। उसके पास लगे लैंप के बल्ब को निकालकर उसमें चार्जर की पिन घुसा देती है, इससे बेकी का मोबाइल चार्ज होने लगता है। इंडिया में आप लोग ये ट्राई मत करना वरना धमाका होगा। अगली सुबह बेकी को डैन का एक सपना भी आता है, जिसमें हमें पता चलता है कि डैन कभी भी बेकी को I love you नहीं कहता था, वो सिर्फ और सिर्फ वन फोर थ्री ही कहता था। खैर दोनों टावर पर चढ़ने के लिए रेडी हो जाती हैं। हमें ये भी पता चलता है कि हंटर अब एक यूट्यूबर है। वो सभी अपने कारनामों की वीडियो बनाकर यूट्यूब में अपलोड करती थी पैसे कमाने के लिए, और हंटर को बिल्कुल अच्छे से पता है कि वीडियो में व्यूज़ कैसे लाने हैं। हंटर ड्राइव करते हुए ही वीडियो रिकॉर्ड करने लग जाती है और इस चक्कर में दोनों एक ट्रक से मरते मरते बचते हैं। और कुछ देर के बाद ये दोनों उस टावर वाले एरिया में एंटर कर जाते हैं, लेकिन उसके पास बाउंड्री लगी हुई थी, तो ये दोनों अपनी कार को पीछे छोड़कर पैदल ही चल देते हैं। रास्ते में ये लोग गिद्धों को देखते हैं जो कि एक हिरण को खा रहे थे, जबकि वो हिरन अभी भी जिंदा था।
बेकी को ये देखकर बुरा लगता है। इस पर हंटर कहती है कि ये कुदरत का नियम है, जो ताकतवर रहता है वही ज़िंदा बचता है। अगर तुम भी इन गिद्धों की तरह भूखी मर रही होती, यही करती। वो हिरन का फ़ोटो खींचकर अपने इंस्टा पर भी डाल देती है। इसके उसको ढेर सारे लाइक मिलते हैं। इसके बाद वो दोनों उस टावर तक पहुँच जाते हैं। देखने में ऐसा लग रहा था कि मानो ये टावर बादलों में घुसा जा रहा है। टावर की ऊंचाई देखकर बेकी डर जाती है, लेकिन हंटर उसे इनकरेज करती है। दोनों टावर की चढ़ाई शुरू कर देती हैं। टावर में 1800 फीट तक अंदर की ओर सीढ़ी लगी हुई है। फिर उसके बाद 200 फीट तक सीढ़ी बाहर की ओर लगी हुई थी। टावर पुराना और जंग लगा हुआ था, जिसके कारण इसके पुर्जे पुर्जे आवाज़ कर रहे थे। एक सीढ़ी तो निकलकर बेकी के हाथ में भी आ जाती है, लेकिन हंटर इन सब पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देती। दोनों के बीच में एक पचास फुट लंबी रस्सी बंधी हुई थी, ताकि कोई एक नीचे गिरे तो भी उसको संभाल ले। बीच में रुककर ये वाटर ब्रेक लेते हैं। अब तक ये आईफल टावर की ऊंचाई तक आ चुके थे। कुछ ही देर के बाद ये लोग अपना पहला लेवल यानी कि 1800 फीट तक पहुँच जाती हैं और यहाँ से इनको पूरा शहर दिखाई दे रहा था और अब इन्हें बाहरी सीढ़ी पर चढ़ना था। बेकी को बहुत डर लग रहा था, लेकिन हंटर उसको हिम्मत देते हुए बस चढ़ती ही जा रही थी। रास्ते में इन्हें दो डिश एंटीना भी मिलते हैं। उनमें से निकलकर ये दोनों टावर के टॉप पर पहुँच जाते हैं, लेकिन काफ़ी हलचल होने के कारण सीढ़ी से कुछ स्क्रू निकल गए थे के ऊपर इन दोनों का ध्यान नहीं जाता। आखिरकार ये दोनों 2000 फीट ऊपर टावर के टॉप पर पहुँच जाती हैं। मानो इनको पूरी दुनिया यहाँ से दिख रही थी। दोनों यहाँ तक पहुँचने के बाद जा, कुछ ज़्यादा ही खुश होती हैं। वो ढेर सारी सेल्फीज भी लेती हैं। फिर हंटर अपने साथ लाए ड्रोन को उड़ाकर काफ़ी शॉर्ट्स रिकॉर्ड करती है और यूट्यूब वीडियो पर बढ़िया से थंबनेल लगाने के लिए बिना किसी सेफ्टी के सिर्फ़ एक हाथ से टावर के ऊपर लटक जाती है। जानते हुए कि हाँ इनसे एक चूक भी हुई तो डेन दोनों ही डेन के पास पहुँच जाएँगे। खैर अब हंटर ऊपर आ जाती है और बेकी को भी टावर से नीचे लटकने को बोलती है। बेकी ना चाहते हुए भी हंटर की बात मान लेती है। का हाथ पकड़कर उसको भी नीचे लटका देती है और सेल्फी लेकर वापस ऊपर खींच लेती है। बेकी ने अपने डर के ऊपर काबू पा लिया था। अब बेकरी आखिरी काम यानी कि इनकी अस्थियाँ भी हवा में उड़ा देती है। और किसी कारण से बेकी हंटर से ज़्यादा रो रही थी। खैर अब दोनों को वापस नीचे जाना था। कि सामानों का बैग अपने पीछे टांगती है, पहले नीचे उतरने लगती है और जिसका डर था वही होता है। सीढ़ी के बोल्ट्स निकलकर गिरने लगते हैं। इससे सीढ़ी टावर से ही उखड़ जाती है। इस कारण बेकी की पकड़ सीढ़ी से छूट जाती है और वो नीचे गिरने लगती है। लेकिन हंटर जो कि ऊपर थी, तुरंत ही ऊपर वाले पोल को पकड़ लेती है। इससे बेकी बीच में ही लटक जाती है। बेकी तो बच जाती है, लेकिन उसका बैग नीचे डिस एंटीनर से गिर जाता है। इससे बुरा तो ये हुआ था कि बाहर लगी हुई पूरी सीढ़ी नीचे गिर गई थी। हंटर अपनी पूरी ताकत लगाकर बेकी को वापस ऊपर टावर के ऊपर खींच लेती है। इससे वो दोनों पागलों की तरह हंसने लगती हैं। लेकिन ये देखकर दोनों के तोते उड़ जाते हैं। अब उनके पास नीचे जाने के लिए कोई भी रास्ता नहीं है और वो दो फीट के ऊपर ट्रैप हो चुके हैं। इतनी ज़्यादा ऊंचाई होने के बावजूद उनके पास नेटवर्क नहीं होता है। खंभे के बॉक्स में एक बाइनाकुलर और एक फ्लेयर गन भी मिलती है, लेकिन इनका बैग नीचे डिश एंटीना के ऊपर पड़ा था, जिसमें ड्रोन और पीने का पानी था। कि कुछ घंटों के बाद ही ये दोनों प्यास के कारण मर जाएँगे। हंटर बेकी से कहती है कि उन्हें डरने की ज़रूरत नहीं, सीढ़ी गिरने से बहुत आवाज़ हुई होगी, इसे सुनकर किसी ने तो पुलिस को कॉल किया ही होगा। कुछ देर के बाद ये नोटिस करते हैं गिरने से बेकी के टांग में कट लग गया है और ब्लड रोकने के लिए हंटर उसके ऊपर अपना शर्ट लपेट देती है और दोनों मदद आने का इंतजार करने लगती हैं। कुछ देर के बाद बेकी पूछती है हंटर ने यूट्यूब चैनल क्यों शुरू किया। इस पर हंटर बताती है डैन की वजह से। डैन के मरने के बाद उसे रियलाइज हुआ कि लाइफ बहुत छोटी है, तो उनको वो सारे अतरंगी शौक पूरे करने चाहिए जो उन्होंने सोचे थे, इससे पहले कि ऊपर का टिकट कट जाए। कुछ घंटों बाद हंटर को एक आइडिया आता है, अगर वो अपने मोबाइल को नीचे लटका दें तब शायद उनमें सिग्नल आ जाएगा। हंटर अपने इंस्टा पर हेल्प का मैसेज पोस्ट कर देती है कि उसको के ढेर सारे फॉलोवर्स हैं। मोबाइल को रस्सी से बांधकर पचास फीट नीचे लटका देती है। इनको पोस्ट अपलोड करने का साउंड नहीं आता। तब हंटर खुद भी नीचे लटक जाती है, लेकिन फिर भी कुछ नहीं होता। वो मोबाइल को वापस ऊपर खींच लेती है। तब बेकी कहती है कि अगर वो हंटर के मोबाइल को नीचे फेंक दे तब ज़मीन में पहुंचते टाइम ही उसकी पोस्ट अपलोड हो जाएगी। मोबाइल बिना टूटे ही नीचे पहुंच जाए के लिए हंटर एक अपना जूता निकाल कर उसमें मोबाइल डाल देती है। कुशन के लिए अपना मोजा और ब्रा भी घुसा देती है। ये दोनों उस जूते उस जूते को नीचे फेंक देती हैं और इंतजार करने लगती हैं, जबकि मोबाइल गिरकर टूट गया था। कुछ देर के बाद बेकी नोटिस करती है हंटर के पैर पर वन फोर थ्री का टैटू बना हुआ है। कुछ बोलती उससे पहले ही हंटर को आदमी नीचे दिखाई देता है। वो दोनों उसका ध्यान खींचने के लिए चिल्ला चिल्लाने लगती हैं, लेकिन उनकी आवाज़ उस आदमी तक नहीं पहुंच रही थी। बेकी अपने दोनों जूते को निकाल कर नीचे फेंकती है, लेकिन फिर भी वो आदमी उनके ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं देता, वहाँ से जाने लगता है। अब बेकी फ्लेयर गन चलाने को बोलती है, लेकिन हंटर उसे मना कर देती है कि दिन में फ्लेयर उसे दिखाई नहीं देगी। आदमी पास में ही खड़ी एक आर्मी में जाता है जिसमें उसका दोस्त रहता है। आज उनका यहाँ पर पार्टी करने का इरादा था। हंटर और बेकी अंधेरा होने का वेट करने लगती हैं। बेकी अपने शादी का वीडियो देख रही थी और तभी वो नोटिस करती है उसकी शादी के टाइम पर सड़ा सा मुंह बनाकर खड़ी थी। रात होते ही बेकी फ्लेयर को चला देती है। दोनों आदमी उसको देखकर समझ जाते हैं कोई टावर के ऊपर फंसा हुआ है। दोनों अपनी आरबी लेकर उनके कार पर पहुंच जाते हैं। देखकर बेकी और हंटर खुशी से नाचने लगती हैं, लेकिन ये दोनों आदमी कोई भले लोग नहीं थे, बल्कि ये लोग हंटर की का, कार का कांच फोड़कर उसे चुराकर वहां से निकल लेते हैं। इन दोनों की उम्मीद फिर से टूट जाती है। आधी रात में दोनों की नींद लग गई थी और हंटर नींद में टावर से गिरते गिरते बच जाती है, क्योंकि टावर के टॉप पर ठीक से बैठने की भी जगह नहीं थी। सोना तो दूर की बात है। बेकी फाइनली हंटर से पूछ लेती है उसके और डैन के बीच में क्या लफड़ा चल रहा था। यहाँ फाइनली रिवील होता है कि डेकी के पति।
डैन और उसकी बेस्ट फ्रेंड हंटर, इन दोनों का छह महीने से अफेयर चल रहा था। हंटर बताती है कि इसकी शुरुआत डैन ने ही की थी। ये दोनों एक पार्टी में थे। हंटर इसके लिए बेकी से माफ़ी भी मांगती है। बेकी को गुस्सा तो बहुत आ रहा था, पर वो ऐसी सिचुएशन में है कुछ बोल भी नहीं सकती। अगली सुबह बेकी हंटर को ताना मारती है, अगर उनका ड्रोन उनके पास में होता तो उन्हें काफ़ी मदद मिल सकती थी। इस पर हंटर को आइडिया आता है रस्सी के सहारे वो उस एंटीना तक जाए, वहाँ से उनके बैग को लेकर वापस आ जाए जिसमें उनका ड्रोन और पीने का पानी है, और रास्ता नहीं था। तो हंटर यही करती है, धीरे धीरे नीचे उतरने लग जाती है। लेकिन जब आखिर में रस्सी कम पड़ जाती है तब हंटर उसके एंकर को निकालकर उसके ऊपर लटक जाती है और फिर झूला झूलकर उस डिश एंटीना के ऊपर कूद जाती है। अब हंटर को तो बैग मिल गया था, लेकिन मुश्किल अब उस रस्सी को फिर से पकड़ना था। फिर हंटर अपने सेल्फी स्टिक को निकालती है, उससे अपने बैग को रस्सी से लटका देती है। इसके बाद वो खुद भी कूद कर रस्सी को पकड़ लेती है। बेकी से कहती है कि वो रस्सी को ऊपर खींचे। हंटर खुद से भी बिना किसी सेफ्टी के ऊपर चढ़ रही थी, लेकिन टॉप पर पहुंचते ही हंटर ऐसे ही सीढ़ी को पकड़ने की कोशिश करती है, उसका पैर फिसल जाता है और वो नीचे गिर जाती है। बेकी बहुत ही ज़्यादा डरते हुए नीचे है और चैन की सांस लेती है कि हंटर अपने बैग पर ही गिरी हुई थी और अभी तक जिंदा थी। रस्सी से हंटर के हाथ जल गए थे। बेकी ही अपनी पूरी ताकत लगाकर और बैग को ऊपर खींच लेती है। इसके बाद वो बैग में से बोतल को निकालकर पानी पीते हैं और उसमें खाने को कुछ नहीं था। फिर बेकी ड्रोन में एक कागज पर हेल्प का मैसेज लिखकर लटका देती है। फिर उस ड्रोन को उड़ाकर पास में डाइनर तक पहुंचाने की कोशिश करती है कि वहां पर कोई ना कोई तो उसे देख ही लेगा, लेकिन आखिरी रास्ते तक ही ड्रोन की बैटरी लो हो जाती है। अगर उसे वापस नहीं बुलाया तो वो डेजर्ट में ही गिर जाएगा, इसीलिए बेकी ड्रोन को वापस बुला लेती है। इस तरह दूसरा दिन भी ढल जाता है और बेकी को पूरा यकीन हो गया था कि वो दोनों भूखे यहीं पर मर जाएंगे। आधी रात में बेकी को एक नाइटमेयर आता है। वो दिखता है कि हंटर के ऊपर गिद्धों ने अटैक कर दिया है और वो उसके शरीर को खा रहे हैं, बट ऐसा कुछ भी नहीं था। और अपने ऊपर जल रही रेड लाइट को देखकर बेकी के दिमाग की बत्ती जल जाती है। बेकी हंटर को बताया हुआ लाइफ हैक यूज करके अपने ड्रोन को चार्ज करने वाली थी। सुबह होते ही बेकी उस पोल के ऊपर चढ़ने लगती है। हंटर उसको नीचे से हिम्मत देती है। इसी तरीके से बेकी उस पोल के ऊपर पहुंच जाती है और उस लाइट में लगे बल्ब को निकाल कर में ड्रोन का चार्जर डाल देती है, लेकिन चार्जर सॉकेट तक नहीं पहुंच पाता। तब की सॉकेट के अंदर अपनी वेडिंग रिंग डाल देती है। इससे चार्जर में करंट आने लगता है और ड्रोन चार्ज होना शुरू हो जाता है। लेकिन डाइनर तक पहुंचने के लिए ड्रोन को फुल चार्ज होना होगा, इसके लिए बेकी को एक दो घंटे तक ऐसे ही लटकना होगा। कुछ देर के बाद गिद्ध बेकी के ऊपर अटैक करना शुरू कर देते हैं और अब वो बेकी को भी खाना चाहते थे। बेकी किसी भी तरीके से ऊपर डटी रहती है और ड्रोन के फुल चार्ज होते ही नीचे उतर आती है और सही टाइम का वेट करने लगती है। कुछ ही देर के बाद बेकी इस बात को लेकर रोती है उसके डैड डैन के बारे में सही थे, लेकिन उसने कभी भी अपने बाप की बात नहीं सुनी। खैर टाइम होने के बाद वो दोनों ड्रोन को डाइनर की ओर भेजने लगती हैं।
ड्रोन डाइनर तक पहुंच ही गया था, लेकिन वहां से गुजर रहा एक ट्रक ड्रोन को कुचल देता है। ड्रोन टूटकर वहीं रोड पर गिर जाता है, इसे शायद ही कोई देखेगा। इसी के साथ एक और दिन ढल जाता है। शाम के समय में बेकी देखती है कि तूफान उनकी तरफ आ रहा था। बिना खाने के उनका शरीर भी कमजोर हो गया था और अब अपनी आंखें भी खुली रखना उसके लिए मुश्किल का काम था। और अगर वो सो गई तो गिद्ध उसे नोच खाएंगे। हंटर बेकी से कहती उसे कुछ खाना होगा वरना वो मर जाएगी, जिस पर बेकी कहती है उसे भी अपना मोबाइल नीचे फेंक देना चाहिए, लेकिन अब वो दोनों और भी अच्छे से कुशन करेंगे कि वो टूटे ना। के लिए बेकी हंटर से उसका दूसरा जूता भी मांगती है, लेकिन हंटर साफ मना कर देती है। वो कहती है कि मैं तुम्हें अपना जूता नहीं दे सकती क्योंकि मैं तो नीचे हूँ। दोस्तों अब एक बड़ा ट्विस्ट आता है। असल में जब हंटर का पैर फिसला था वो बैग पर नहीं बल्कि इस एंटीना पर जाकर गिरी हुई थी। उसका सर फट गया था और खून निकलने की वजह से उसकी वहीं पर मौत हो गई थी। और अब हंटर की लाश को गिद्ध खा रहे हैं। बेकी ने सिर्फ और सिर्फ उस बैग को ही ऊपर खींचा था। यहाँ पर अकेले फंसे हुए ख्याल से बेकी इतना डर गई थी, वो इतने टाइम से हंटर को अपने साथ रह रही थी, बट असल में हंटर मर चुकी है कि ये रियलाइज करके रोने लगती है और एक और रात गुजर जाती है। इधर उसका डैड बेकी को कॉल कर कर के परेशान हो रहा था। बेकी अपने फादर से माफ़ी मांगते हुए एक वीडियो भी रिकॉर्ड करती है। अगले सुबह तक बेकी बेहोश हो गई थी और ये देखकर गिद्ध उसे खाने के लिए उसके पास आता है और उसकी टांग को नोचने लगता है, लेकिन तभी बेकी गिद्ध की गर्दन पकड़कर उसे मरोड़ देती है और फिर मजबूरी में उस गिद्ध को ही खा जाती है, जिस जिससे उसको थोड़ी ताकत मिलती है। अब अपना मोबाइल नीचे गिराना ही बेकी के लिए आखिरी मौका था। हंटर का जूता लेने के लिए बेकी उस रस्सी से धीरे धीरे नीचे उतरती है और फिर उस डिश एंटीना पर कूद जाती है और हंटर की लाश में से गिद्धों को भगा देती है। उसने अपने फादर को हेल्प का मैसेज कर दिया था, नेटवर्क मिलते ही डिलीवर हो जाएगा। अब बेकी हंटर का जूता निकाल कर में अपना मोबाइल डाल देती है और फिर उस जूते को हंटर के पेट में घुसा देती है, जहां पर गिद्ध उसे खा रहे थे कि हंटर की बॉडी से अच्छा कुशन कोई और नहीं होगा। के बाद वो हंटर की डेड बॉडी को नीचे फेंक देती है और डिश एंटीना में ही बैठकर अपना आखिरी समय गिनने लगती है। फिर में मैसेज बेकी के डैड को मिल जाता है। वो तुरंत ही पुलिस को लेकर उस टावर पर पहुंच जाते हैं और वहां पर पड़ी लाश को देखकर वो रोने लगते हैं, लेकिन असल में वो लाश हंटर की थी और बेकी को सही सलामत नीचे उतार लिया गया था। बेकी अपने डैड से माफ़ी मांगती है और प्रॉमिस करती है कि वो अब रोना धोना नहीं करेगी।